Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. जो GASTRITIS है, जो खाने की जो थैली है, इसकी लाइनिंग में जो इन्फ्लेमेशन, रेडनेस या इस तरह की जो स्वेलिंग होती है, इसे GASTRITIS कहा जाता है। खाने की थैली में कुछ भी प्रॉब्लम होगी, अगर उसमें इन्फ्लेमेशन होगा, उसमें अगर स्वेलिंग होगी, तो ये साइंटिफिकली GASTRITIS लेवल की जाएगी। जो GASTRITIS है वो काफी सिम्टम्स लेके आती है। अगर हम सिम्टम्स को ध्यान से देखें तो सिम्टम्स क्या आएंगे? सिम्टम्स में सबसे पहले कुछ भी चीज आप खाएंगे तो आपको पेट में भारीपन लगेगा। आपने 9 बजे नाश्ता किया तो आपको 12 बजे तक लगेगा पेट कितना तना हुआ है। नंबर 2, बदहजमी होगी। आपने कुछ खाना खाया, उसकी डकार आपको काफी देर तक आएगी। आपने 9 बजे नाश्ता किया, 12 बजे डकार आएगी तो आपको लगेगा कि जो 9 बजे मैंने नाश्ता किया था उसी की डकार आ रही है। अगर GASTRITIS होगी तो आपका जी मिचलाएगा, कभी-कभी आपको वॉमिटिंग हो सकती है। अगर GASTRITIS है तो खाने की थैली के ऊपर इस तरफ के एरिया में लगातार कंटिन्यूअस नेगिंग पेन होगा। एंड अगर आपको GASTRITIS है तो इट इज क्वाइट पॉसिबल कि आपको यहां और यहां दोनों तरफ आपको जलन के सेंसेशन आने लगे। प्रॉब्लम यह है कि अगर आप GASTRITIS को प्रॉपरली ट्रीट नहीं करते हैं with the help of the doctor, with the help of the dietitian and diet, अगर ये दोनों काम आप नहीं करते हैं तो GASTRITIS पोटेंशियली कॉम्प्लिकेशन कराने की ताकत रखती है। कॉम्प्लिकेशंस में क्या होंगे? नंबर 1, अल्सर्स डेवलप हो जाएंगे, चाहे वो गैस्ट्रिक अल्सर हो चाहे ड्यूोडेनल अल्सर हो। नंबर 2, खून की कमी होने की पूरी संभावना है। अगर अल्सर कॉम्प्लिकेट किए तो परफोरेशन या ब्लीडिंग की संभावना है। एंड बहुत लंबे समय अगर GASTRITIS परसिस्ट करती है, पर्टिकुलरली हेलिकोबैक्टर से रिलेटेड I mean related gastritis है, तो एक पॉसिबिलिटी गैस्ट्रिक कैंसर की वो हमेशा ऊपर की तरफ जाती है। तो इसलिए GASTRITIS को ठीक करना एक इंपॉर्टेंट इशू है। तो जो अलग-अलग डाइट के कंपोनेंट्स हैं जरा उनको एक-एक करके देखिए। Number 1 is the fruits and the vegetables. क्या चीज अवॉइड करने की जरूरत है? जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं उनको आपको अवॉइड करने की जरूरत है। आप संतरा खाना चाहते हैं, छोड़ दीजिए। आप मौसमी का जूस पीना चाहते हैं, छोड़ दीजिए। जो भी चीज ऐसी है जो खट्टे फ्रूट्स हैं या खट्टे जूसेस हैं उनको आपको अलग करने की जरूरत है। आपको बहुत सारा टोमेटो सूप पीने की जरूरत है, छोड़ दीजिए। आपको लगातार कच्चे टमाटर खाने की जरूरत है, छोड़ दीजिए। आपको वो सब अवॉइड करने की जरूरत है जो आपके खाने को स्पाइस या फ्लेवर देती हैं, चाहे वो प्याज हो या अनियन हो, चाहे वो गार्लिक हो, चाहे वो हॉट पेपर्स हो, रेड पेपर्स हो, इनको आपको अलग करने की जरूरत है। तो अवॉइड की लिस्ट को ध्यान से देखिए, इन चीजों को अलग करिए। Now look at the fruits and vegetable again, in the sense कि जो एसिडिक फ्रूट्स हैं उनको आपने अलग किया, एसिडिक वेजीज हैं उनको आपने अलग किया। नाउ कुछ ऑप्शंस ऐसे हैं जो बेहतर हैं, इन द सेंस कि आप सेब खाइए, एप्पल खाइए, इसमें ये ज्यादा एसिडिक नहीं है। जितने भी बेरीज हैं, स्ट्रॉबेरीज, ब्लूबेरीज, ये बिल्कुल आई मीन रिकमेंडेड हैं। आप सब्जियों में पंपकिन खाइए, कद्दू एकदम बिल्कुल ठीक है। आप कैरेट्स को इस्तेमाल करिए, बिल्कुल ठीक है। बनाना इन पर्टिकुलर, जो केला है उसको ऐसा माना जाता है कि जब आप खाते हैं तो आपके खाने की थैली की जो लाइनिंग है इसके म्यूकस के प्रोटेक्शन, प्रोडक्शन को बढ़ाता है। म्यूकस के प्रोडक्शन को बढ़ाएगा तो प्रोटेक्टिव जो लेयर है आपकी खाने की थैली में ये बेहतर बनेगी, स्ट्रांग होगी और एसिड से जो डैमेज होता है उससे आपको बचाएगी। इसके अलावा इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है तो उतना फाइबर आपको मिलेगा। तो आपको केला इस्तेमाल करना चाहिए, ये वास्तव में आपको बहुत बेनिफिशियल है GASTRITIS के डाइट में। नाउ ग्रेन्स को ध्यान से देखिए। जहां तक ग्रेन्स का सवाल है, आपको होल ग्रेन्स की तरफ जाने की जरूरत है। रिफाइंड जो मैदा है उनसे बचने की जरूरत है। जब होल ग्रेन्स की हम बात करते हैं तो होल व्हीट ब्रेड, जैसे रोटी है, ब्रेड है, इनको खाइए, ये होल व्हीट से बनी हुई होनी चाहिए। Brown rice absolutely recommended, oats absolutely recommended, quinoa है, बार्ले है, ये बिल्कुल रिकमेंडेड हैं। ये आपको फाइबर भी देते हैं, आपको जो है ये ब्लेंड फूड्स हैं तो इसलिए आपकी स्टमक की लाइनिंग को इरिटेट नहीं करते हैं। आपको जो रिफाइंड ग्रेन्स हैं उनसे बचने के लिए जरूरत है। Now look at the dairy. ये बात बिल्कुल सही है कि अगर आपकी डाइट में फैट होगा तो स्टमक की जो लाइनिंग है वो इरिटेट होगी, जो सिम्टम्स हैं वो ऊपर की तरफ जाएंगे। इसलिए जो फुल फैट डेयरी है उसको आपको बचाने की जरूरत है। आपको जो लो फैट डेयरी है, लो शुगर डेयरी है, उस तरह के जो योगर्ट्स बनते हैं वो आप यूज करिए, वो आपको हेल्प करेंगे। बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे होते हैं जिनमें गट हेल्दी बैक्टीरिया बहुत से होते हैं इन योगर्ट्स में, उनको आपको यूटिलाइज करना चाहिए। आपको जो देखना चाहिए कि आपके जो आई मीन इस तरह के योगर्ट है उसे किस तरह से फोर्टिफाई किया गया है, इन उसके जो पोर्शंस हैं कितने लेना चाहिए, उस पर आपको ध्यान देने की जरूरत है। Now look at the proteins. The proteins are very important जो आपकी बॉडी को चाहिए। जो एग्स हैं वो एकदम रिकमेंडेड हैं, तो एग्स आपको खाने हैं तो बॉइल्ड एग्स खाने हैं। जो एग के सब्स्टिट्यूट्स को ध्यान से देखना है कि एग जो व्हाइट्स हैं वो एक्सीलेंट सोर्स है प्रोटीन के, इन कोई आपको परेशानी नहीं करेंगे, आप दिन में कितना भी खाना चाहें। लेकिन अगर आप एग्स को फ्राई करके खाना चाहते हैं, ऑमलेट्स बना बना के खाना चाहते हैं, उनमें चिली डाल के खाना चाहते हैं, वो आपको अवॉइड करने की जरूरत है। नाउ इस तरह की जो सीजनिंग्स होती हैं जो एग्स बनाने में यूज की जाती हैं, जैसे बटर यूज किया जाता है, मल्क, मिल्क यूज किया जाता है, जैसे स्क्रैम्बल्ड एग्स उस तरह के होते हैं, इनको आपको अवॉइड करने की जरूरत है। जो बेकन है, सॉसेजेस हैं, जो इस तरह के जो मीट्स होते हैं उनको आपको अवॉइड करने की जरूरत है। जो रेड मीट है उसको अवॉइड करने की जरूरत है। आपको लीन पोल्ट्री जैसे ग्रिल्ड सी फूड है, चिकन है, टर्की है, इसको आपको इंक्लूड करने की जरूरत है। जो नट्स हैं, नट्स बटर हैं, इनको स्मॉल अमाउंट में आप इंक्लूड कर सकते हैं। तो जो प्रोटीन है, प्रोटीन के सोर्सेस को ध्यान देने की जरूरत है।
नाउ जहां तक डेजर्ट्स का सवाल है, इनमें शुगर अच्छी मात्रा में होती है, इसमें यूजुअली मिल्क भी काफी मात्रा में होता है, इसमें जो फैट है वो भी काफी मात्रा में होता है। साइंटिफिक स्टडीज ऐसा मानती हैं कि वास्तव में ये आपकी स्टमक की लाइनिंग को इरिटेट करती हैं, डैमेज करती हैं, इनको अवॉइड किया जाना चाहिए। तो ऑल दीज आइटम्स, जैसे बेक्ड आइटम्स हैं, इनको अवॉइड करिए, जो पेस्ट्रीज हैं इनको अवॉइड करिए, जो आइसक्रीम्स हैं इनको अवॉइड करिए, पुडिंग्स हैं इनको अवॉइड करिए, चॉकलेट्स को अवॉइड करिए। बहुत लोगों का ऐसा मानना है कि GASTRITIS है तो आइसक्रीम बड़ा हेल्प करेगी, ठंडा ठंडा करेगी। ये उल्टा है। आइसक्रीम वास्तव में GASTRITIS में आपकी जो लाइनिंग है उसको डैमेज करती है। Now look at the beverages. पीने की क्या चीजें ऐसी हैं जो आपको अवॉइड करने की जरूरत है? जिनमें भी कैफीन ज्यादा है उनको अवॉइड करने की जरूरत है, जिनमें भी शुगर ज्यादा है, शुगर ड्रिंक्स हैं, उनको अवॉइड करने की जरूरत है, जो सोडा बेस्ड आइटम्स हैं उनको अवॉइड करने की जरूरत है, एनर्जी ड्रिंक्स हैं उनको अवॉइड करने की जरूरत है, एसिडिक जूसेज हैं, अल्कोहल है, ये GASTRITIS के दुश्मन हैं, इनको अलग करिए, नहीं तो आप परेशान होते रहेंगे। ऑन द कॉन्ट्रेरी, अगर आप पानी ज्यादा पीते हैं ये आपको हेल्प करता है। जो हर्बल टी आप इस्तेमाल करते हैं ये आपको हेल्प करती है। जो नॉन डेयरी मिल्क है, चाहे वो आलमंड मिल्क हो, कैश्यू मिल्क हो, आई मीन इस तरह के जो मिल्क है वो आपको हेल्प करते हैं। जो लो एसिड जूसेज हैं, जो खट्टे नहीं होते हैं, वो ऐसे ऑप्शंस हैं जो आपको हेल्प करेंगे। Now when should you eat? ये बात बिल्कुल सही है कि आपको जो आदत पड़ी हुई है कि मैं तीन मील लेता हूं, इन द सेंस एक बड़ा नाश्ता, एक बड़ा लंच, एक बड़ा डिनर, इस आदत को बदलने की जरूरत है। आपको जो अपने खाने के पोर्शंस को कम करने की जरूरत है। आप एक बार में जो खाता, खाना खाते हैं या जो भी खाते हैं उसकी अमाउंट थोड़ी होनी पड़ेगी, स्मॉल अमाउंट होनी पड़ेगी। आपको हेल्दी आइटम्स जैसे मैंने आपके सामने रखे उनको चूज करने की जरूरत है। इन आपके जो आइटम्स हैं चूज करिए, स्मॉल करिए, इन फ्रीक्वेंट लेने की जरूरत है, इससे आपको हेल्प मिलेगी, ये सबसे ज्यादा आपको हेल्प करेंगी। तो अगर हम ध्यान से देखें, बहुत सारे फूड आइटम्स ऐसे हैं जो आपको वास्तव में अवॉइड करने की जरूरत है। इन बहुत सारे हेल्दी आइटम्स हैं जो वास्तव में आपको इनकॉर्पोरेट करके आगे बढ़ाने की जरूरत है। इसके अलावा जो तीन मील बड़े-बड़े लेने की आदत है उसको छोड़ना पड़ेगा। जो मील्स हैं वो स्मॉल अमाउंट होने पड़ेंगे, जो मील्स हैं वो फ्रीक्वेंट होने पड़ेंगे, सो that जो आपकी स्टमक की लाइनिंग है उसको एडिक्वेट न्यूट्रिशन मिले एंड एडिक्वेट प्रोटेक्शन मिले, सो that आपके सिम्टम्स धीरे-धीरे अलग हों। GASTRITIS की डाइट को समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.